हेलो बच्चों, क्या सीखेंगे अब? Geometric Mean. हमने अर्थमेटिक मीन सीख लिया, हम लोगों ने मीडियन सीख लिया, मोड सीख लिया, अब हम Geometric Mean सीख रहे हैं। तो अब ये सवाल उठ सकता है कि क्यों सीखें इसे? क्या अर्थमेटिक मीन, Geometric Mean दोनों सीखना ज़रूरी है या केवल अर्थमेटिक मीन से काम चल जाएगा, या मीडियन या मोड, सबके अलग अलग यूज़ होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हमने जो सीख लिया उसके अलावा कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्या यूज़ है इसका वो हम देखते हैं, कहाँ पर यूज़ आएगा, क्या होता है ये, ठीक है। इसे जीएम के नाम से बोला जा सकता है, Geometric Mean. Geometric Mean is the most useful when number in the series are not independent of each other और if number tends to make large fluctuations. बच्चों, अगर एक दूसरे से रिलेटेड फिगर्स हैं, जैसे पॉपुलेशन में पाँच साल की बात कर रहा हूँ, पहले पॉपुलेशन किसी सिटी की 50 लाख है, फिर 55 लाख हो गई, फिर 62 लाख हो गई, फिर 75 लाख हो गई, तो ये डाटा एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा, वहाँ पर हमें Geometric Mean निकालना चाहिए। Application of the geometric mean are most common in the business and finance, where it is commonly used when dealing with percentage to calculate growth rates and return on portfolio. Growth rate निकालने के लिए, जैसे मैंने अभी पॉपुलेशन का एग्जांपल दिया था, केवल वैल्यू बढ़ने के लिए नहीं, कम होने के लिए भी यूज हो सकता है। जैसे कि एवरी ईयर हम रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड से डेप्रिसिएशन लगाते हैं, तो वैल्यू डाउन होती चली जा रही है, तो जो वैल्यू डाउन होती जा रही है उनके लिए हमें रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड से डेप्रिसिएशन का रेट चाहिए, तो वहां पर भी इसे हम यूज कर सकते हैं। Inter रिलेटेड डाटा हो, कई ग्रोथ रेट या डिक्रीज इन रेट्स हैं आपस में, आ, कई ईयर्स का है, अगर हम इस साल और पाँच साल बाद की बात करेंगे तो वहां पर भी हमारा Geometric Mean ही लगेगा। It is also used in certain financial and stock market indexes. Index के लिए भी यूज हो जाता है, such as Financial Times Value Line Geometric Index. अब इसका आंसर निकलेगा कैसे? Suppose x one, x two, x three अलग अलग डाटा है, ठीक है, तो x one, x two, x three, x, तो इन सब की मल्टीप्लाई करी जाएगी, फिर पावर में वन अपॉन एन किया जाएगा। अर्थमेटिक मीन में क्या करते थे, इन सबको ऐड करते थे, ऐड करने के बाद में डिवाइड बाय एन करते थे। Geometric Mean में ऐड नहीं करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे और मल्टीप्लाई करने के बाद पावर में वन अपॉन एन लिख देंगे। तो सबको मल्टीप्लाई करेंगे और पावर में वन अपॉन एन आ जाएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर एटी, फोर इंटू सिक्स इंटू नाइन, तो पावर एन कितना है थ्री, तो वन बाय थ्री।
अब हम इसे ये कह सकते हैं फोर का मतलब होता है टू की पावर टू, ठीक है, सिक्स होता है टू इंटू थ्री और नाइन होता है थ्री की पावर टू, ठीक है। अब ये टू की पावर टू और वन, टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री, तो ये हो गया हमारा टू इंटू थ्री, मीन्स क्योंकि पावर थ्री है आपस में मल्टीप्लाई होगी तो हमारा आंसर आ जाएगा सिक्स। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा था इंडिविजुअल सीरीज में Geometric Mean कैसे निकाला जाए। ये आप खुद करिएगा। थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन का Geometric Mean निकालना है। बच्चों हम लॉग के हेल्प से भी Geometric Mean निकाल सकते हैं। क्या लिखा, logarithm of G for a set of observation is the arithmetic mean of the logarithm of the observation. मतलब यह है ऑब्जर्वेशन, इन सब का लॉगरिथम, इसका सम और उसका सिंपल एवरेज, ठीक है, वो क्या होगा, लॉग ऑफ Geometric Mean. अब लॉग इधर से इधर जाएगा, जब हमें तो Geometric Mean चाहिए, हमें लॉग Geometric Mean थोड़ी ना चाहिए, हमें आंसर में क्या चाहिए, Geometric Mean. लेकिन ये आंसर किस चीज का, लॉग Geometric Mean. तो जब लॉग इधर आएगा तो वो एंटी लॉग हो जाएगा। अब आपके मन में आ सकता है कि ये क्या बवाल है, इसका क्या मतलब है। इसका मतलब देखो क्या है, समझते हैं क्वेश्चन नंबर 82 की हेल्प से। सपोज हमें ये निकालना है तो इसका Geometric Mean क्या होगा, 50 into seventy two into fifty four into eighty two into ninety three की पावर one two three four five, one by five. अब ये कैसे निकालें हम, वो वाला क्वेश्चन जो हमने इससे पहले किया था वो तो बहुत सिंपल था, यहाँ तो हम नहीं कर सकते, यहाँ तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसे समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसका फॉर्मूला लगाना पड़ेगा एंटी लॉग और sigma log x upon N, ये हमें काम करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें लॉग और एंटी लॉग देखना पड़ेगा। तो मैं पहले आपको वीडियो में लॉग एंटी लॉग देखना सिखाऊंगा, उसके बाद फिर इस क्वेश्चन को कराऊंगा, ठीक है।